हेलो फ्रेंड, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल ओम प्रिया इंडियन में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बड़ी वाली मिर्ची की नई रेसिपी। तो चलिए हम समय न व्यर्थ करते हुए, हालांकि ये नई नहीं है, ये रेसिपी आप लोगों को भी पता होगी, पर मेरे तरीके से चलिए हम बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। और जो नए मेंबर मेरे वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें, ताकि ऐसे ही आप लोगों के जैसे नए मेंबर्स को मेरी वीडियोस मिलती रहे। तो चलिए हम समय न व्यर्थ करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने मिर्ची को बीच से फाड़ करके रख लिया है, जैसा कि मैंने दिखा दिया है। और ये मैंने आलू की स्टफिंग रेडी करके रख ली है। आलू की स्टफिंग की वीडियो मैंने नहीं दिखाई, क्योंकि आलू की स्टफिंग जैसे हम लोग आलू की पूरी बनाने के लिए रखते हैं वैसे ही सेम बनाना है। तो इसके वीडियो मैंने आलू पराठा रेसिपी बनाई हुई है, तो उसकी मैं अभी आप देख सकते हो। तो इस तरह से उसकी बीज निकाल करके हमें हमें आलू के स्टफिंग में मिक्स करके और फिर मिर्ची के अंदर डाल देना है। तो देख सकते हैं आप, मैंने किस तरह से मिर्ची में सभी मिर्चियों में आलू को इक्वली भर लिया है। और उसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। मैंने इसको वीडियो को लॉन्ग नहीं किया है, शॉर्ट में दिखाया है, ताकि आपको भी देखने में टाइम वेस्ट ना हो और आप भी इंजॉय करते करते जल्दी से दो मिनट में इस वीडियो को देख ले और फटाफट से बना करके रेडी कर ले अपने लिए। बहुत टेस्टी है, इट इज़ माय फेवरेट. मैं हर दूसरे दिन ये बनाती हूँ। इसकी एक और रेसिपी मैं लेकर के आई हूँ। थ्री रेसिपी मैं इसमें बताने जा रही हूँ, पर दिखाऊंगी दो ही रेसिपी। तो देखिए, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे, बिल्कुल हाई फ्लेम नहीं रखना है हमें, मीडियम फ्लेम पे तलते रहना है। पहले हाई फ्लेम रखेंगे तो ऊपर की जब बेसन हमारी कड़क हो जाएगी, उसके बाद हमें इसको मीडियम फ्लेम पे तलते रहना है, क्योंकि ये मिर्ची थोड़ी मोटी होती है तो इसको पकने में थोड़ा सा समय लग जाता है। तो देखिए हमारी यमी सी टेस्टी सी फ्राई मिर्ची भरवा बनके रेडी है। ये बहुत ही यमी लगता है गाइस, मेरे कहने पे प्लीज़ आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और उसके बाद उसी मिर्ची को यहाँ मैंने बारीक काट करके रख लिया है, ये सेकेंड रेसिपी है। तो इसको इस तरह से बारीक काट लेना है। और उसके बाद हमने जो उस बेसन को घोल बनाया था उस मिर्ची को फ्राई करने के लिए, उसी बेसन को मैंने ले लिया है, क्योंकि एक ही दिन में मैंने दोनों रेसिपी शूट की है। तो इस तरह से बेसन का घोल, आपको अगर बेसन का घोल भी बनाने का वीडियो देखना है तो मेरी दूसरी वीडियो पे मैंने इसका डिटेल्स में वीडियो बना रखी है, तो आप बोलोगे तो मैं लिंक कमेंट में पेस्ट पिन कर दूँगी। और अगर आपको घर में, सभी के घर में बनता है तो आपको पता है, तो कोई बात नहीं है। तो इस तरह से इसको पूरे अच्छे से हम बेसन को मिक्स कर लेंगे। जब तेल हमारी गर्म रहेगी उसमें इस तरह से डालते जाना है। एक बार में आप ज़्यादा से ज़्यादा भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में अलग अपने आप हो जाती है। और फ्राई करके इसको हाई फ्लेम में रखना है। उसके बाद धीरे धीरे हमें मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करके निकाल लेना है। देख सकते हैं कितनी कड़क एंड यमी रेसिपी हमारी बन के रेडी है। ये भी बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है क्योंकि ये मिर्ची बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई हो। तो जैसा कि मैं हर एक वीडियो में कहती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन दबा ले ताकि ऐसे ही अमेजिंग रेसिपीज़ आपको देखने को मिलती रहे। मेरे चैनल पे एक बार जा कर के ज़रूर विजिट करें। I hope आप लोगों को सारी रेसिपीज़ पसंद आएगी। तो प्लीज़ कमेंट करके बताएँ कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी है, हमारी भरवा मिर्ची और फ्राई मिर्ची की रेसिपी है। और एक और मैंने मिर्ची का बताया था कि एक और रेसिपी मैं बताऊंगी, तो उसे ज़रूर सुने। इसी मिर्ची को आपको क्या करना है, धो करके फिर ऊपर से फाड़ लेना है बीच से। उसके बाद कढ़ाई में ऑयल डाल करके थोड़ा सा, और नहीं तो ज़्यादा भी डाल करके तेल में बिल्कुल फ्राई करके कड़क निकाल लीजिएगा बगैर बेसन के ही। तो वैसे भी आपको खाने में बहुत ही यमी लगेगा। ऊपर से नमक छिड़क लीजिएगा, तेल में नमक ना डालिएगा, नहीं तो नमक का कोई उसमें अंश नहीं आएगा। मिर्ची को अच्छी तरह से फ्राई करके निकाल लीजिएगा, वह रेसिपी भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तब तक के लिए धन्यवाद।